हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको किलिंग मी सॉफडी ये 2002 की थ्रिलर मिस्ट्री हॉलिवड मूवे एक्स्लोन करने वालो हूँ ये मूवी स्टार्टी में एक ट्विस्टेड लोग स्टोरी लगती है पर उसके बाद एक बहुत ही अच्छी थ्रिलर बन जाती है तो चली इसे explain करना start करते है वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे में request करना जाता हूँ कि अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को like करते हैं तो चली वीडियो शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि माउंटन पर कुछ लोग हाइक कर रहे होते है यही हाइकिंग करते हुए एक्सिडेंट हो जाता है और सब लोग मर जाते है इसके बाद हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम हता है ऐलिस यह हमें दिखती है यह जोब मुवी है इसके स्टोरी ऐलिस हमें बता रही है ऐलिस का घख दिखाया जाता है और ऐलिस हमसे कहती है उसके जादा कुछ फ्रेंड्स नहीं है उसके फैमिली के साथ भी रिलेशन्शिप उतने अच्छे नहीं है Alice उसके boyfriend के साथ London में रहती है यह one and a half year से London में रह रही है first six months में इसे बहुत ही lonely मेसुस हो रहा था तब ही इसका boyfriend बन गया अब Alice उसके boyfriend के साथ ही रहती है Alice का boyfriend एक engineer है और Alice website वगरा बनाने का काम करती है Alice हमें यह सब बता रही है इससे पता चलता है कि वो एक ordinary life जी रही है जो उसे जादा पसंद नहीं है इसके बाद Alice अपने काम पर जा रही होती है रस्ता क्रॉस करने के लिए फुटपात पर वो रुकती है तब ही उसे Adam दिखता है Alice जब उसे देखती है तो उससे वो attracted हो जाती है जब रस्ता क्रॉस करती है आगे चलती है तब ही उसे ही देख रही होती है उसको ओफिस पीछे होता है पर सोचते सोचते वो आगे चली जाती है ओफिस के बाहर रुकती है और Adam कहा काम करता है ये वो देख लेती है आज दिन बर वो Adam के बारे में सोचते रहती है Alice का जब lunch break हो जाता है तो Adam को जिस book store में जाते हुए उसने देखा था वही वो पोच जाती है वो Adam को चूपके से देखती है पर Adam उसे spot कर लेता है वो फिर से बाहर निकलती है तो Adam वही खड़ा होता है अब Alice हमसे कहती है कि Adam ने मेरे लिए एक taxi मंग वाए यानि कि यह दोनों Adam के घर जाने वाले है यह जो story है यह Alice बता रही है अगर आपको लगा कि यह कुछ illogical है पर उसके mind में इसी तरह के से इस story बनी है तो यही वो बता रही है Adam और Alice एक दूसरे से attracted है तो यह directly Adam के घर पर आ जाते है एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है जब Alice यहाँ से जा रही होती है तो Adam उससे कहता है कि कल भी तुम आना Alice खेती कि मैं काम करने वाली हूँ Adam कहता है तो आज रात आ जाना Alice को जो बोलती नहीं Adam कहता है कि जब भी तुमें लगे तब तुम आ जाना मैं यही रुकूंगा Alice ने अपने boyfriend पर cheat किया है तो उसे बहुत guilty महसूस होता है उसका जो routine चल रहा था उसे वो continue करना चाहती है वो Adam को भुलाने की कोशिश करती है पर book stand के यहाँ Adam की photo देखती है Adam पर एक book लिखी गई होती है Adam actual में बहुती बड़ा hiker है hiking करते वक्त एक accident होआ था जिसमें बहुत सारे लोगों की जान उसने बचाई थी Alice को Adam से मिलना होता है वो अपने आपको रोक रही थी पर वो पर रोक नहीं पा रही वो directly Adam के पास आ जाती है और यह दोनों फिर से intimate हो जाते है Alice फिर Adam से कहती है कि मैंने तुम्हारी book पढ़ी Adam कहता है कि वो मेरी book नहीं है वो मुझ पर based है Adam फिर उस accident के बारे में कहता है Adam ने accident में लोगों को बचाया था पर उसमें ही और भी लोग थे जो मर गई थे Adam फिर इनके बारे में कहने लग जाता है कहता है कि यह बहुत ही unfortunate accident था यह होना नहीं चाहिए था Adam की एक girlfriend थी जो भी इस accident में थी उसे उसके लिए बहुत ही बुरा लगता है जो कहता है कि क्या तुम्हें पता है कि 20,000 feet की उचाई में कैसा महसूस होता है Adam फिर fish pot की पास जाता है Fish को pot से बाहर निकालता है तो fish फड़फड़ाने लगता है Adam कहता है कि इसी तरीके से हमें भी महसूस हो रहा था इस हाथसे को अब 2 साल हो चुके है अब Alice Adam से कहती है कि मैं किसी के साथ हू Adam कहता है कि पर तुम अब यहाँ हो अपने काम से घर जाते वक्त Alice को अपने boyfriend का call आता है या वर उसे I love you कहता है तो Alice भी कह देती है Alice को बहुत ही guilty महसूस होता है तो रात में अपने boyfriend के साथ break up कर लेती है उसके boyfriend को कुछ समझ में नहीं आता वो उसे पुछता है कि ऐसा क्यों कर रही हो Alice कहती है कि मैं किसी और से मिली हूँ उसका boyfriend पुछता है कि हम एक साथ रहते है और फिर भी तुम किसी और से मिल रही थी इसे बहुत ही hurt मेंसूस होता है और इनका break up बहुत ही बुरा होता है Alice फिर घर से निकलती है और Adam की हाँ आज आती है वो door knock करती है तो वहाँ से एक लड़की आती है Alice को चिट्रेंड मेंसूस होता है उसे लगता है कि Adam की एक girlfriend होकी ये लड़की Alice को बिठाती है और फिर कहती है कि वो Adam की sister है इसके बाद Alice को जड़ा अच्छा लगने लगता है Adam की sister का नाम Deborah होता है और Deborah को Alice के बारे में सब कुछ मालूम होता है ये दोनों बात करने लग जाती है पर Deborah कहती है कि मेरा brother एक hero है पर ये चीज वो भूल जाता है जो accident हुआ था इसमें उसने लोग को बचा ही था पर जो लोग मर गए उनके लिए वो अपने आपको जिमेदार मानता है ये एक accident था और ये किसी के साथ भी हो सकता था ये वो भूल जाता है Deborah Alice को एक drink offer करती है और कहती है कि अब तुम उसके साथ हो यही important है Alice को यहाँ पता चलता है कि Deborah थोड़े दिनों के लिए बाहर कही थी इसलिए Adam उसके घर में रह रहा था Deborah एडम के घर का पता उसे दे देती है Alice जब एडम के घर पर पोच्छती है तो Adam वहाँ नहीं होता बाहर बहुत ही थंडी होती है पर एडम जब वहाँ पोच्छता है तो उसे देखकर बहुत ही खुश होता है यही दूसरे के साथ रात बिताते है जब सुबह होती है तो Adam की इंटर्व्यू लेने के लिए मैगजिन से एक जनरलिस्ट आती है Alice को काम के लिए जाना होता है पर उसे उसके कपड़े नहीं मिल रहे होती है सब जगावा ढूर्णने लग जाती है आती है तो कब़ड वो लौक होता है सब रावज शेक करती है तो उसे एक चावी कब़ड मिल जाती है पर तभी उसे उसका शर्ट दीख जाता है और वो पहेन लेती है या Alice उपर के रूम में होती है और Adam का नीचे इंटर्व्यू चल रहा होता है Adam के फोन पर कॉल आता है जो Alice उठाती है पर वहाँ से कोई भी आवाज नहीं आती Alice कोई दरा suspicious लगता है पर वो इसे जाने देती है Alice ready हो जाती है और work के लिए जा रही होती है तब ही Adam में देखता है और इंटर्व्यू के बीच में ही उठकर उसके पास आजाता है उसे कहता है कि आज दिन भर मैं तुम्हारे बारे में सोचने वाला हूँ Alice भी कहती है कि मैं भी तुम्हारे बारे में सोचूंगी Adam पोचता है कि क्या तुम्हें hiking सिखनी है Alice भी interested होती है तो Adam फिर कहता है कि काम हो जाने के बाद तुम यहां आ जाना मैं तुम्हें लेकर जाओंगा Adam फिर Alice का काम हो जाने के बाद उसे indoor hall में बूला लेता है जहाँ पर वो mountain climbing की practice कर सकते है यहाँ पर Adam की sister Deborah भी है Deborah Alice को wall चैनने के लिए rope वेगरा लगाती है उसके shoes वेगरा tie करती है उसे उपर चैनने में help करती है जब Adam यह सब देखता है तो Alice की pass आ जाता है Deborah को Alice से दूर कर देता है Adam Alice को कहता है कि वो मेरी sister है पर मैं उसे बहुत ही hit करता हूँ इसके बाद हम देखते है कि Alice अपने friend से मिल रही है वो अपने friend को कहती है कि जब से वो इस new relationship में है तो वो बहुत ही बदल चुकी है उसकी life बहुत ही excited है ताकि जो friend है यही उसके ex boyfriend की भी friend है उसकी friend कहती है कि break up हो जाने के बाद उसका बहुत ही बुरा हाल हो जुका है Alice की friend उसे समझाती है कि तुम सिर्फ Adam से attracted हो पस सिर्फ attraction की वज़े से एक कुछ अच्छी relationship होगी ऐसा कोई भी 100% sure नहीं है Alice को ऐसा नहीं लगता Alice कहती है कि हम दोनों की relationship बहुत ही अलग है Alice अपने friend से मिल कर रस्ते से जा रही होती है और अब वो Adam से मिलने वाली है रस्ते पर एक आदमी उसकी purse ले लेता है और भागने लग जाता है Adam भी उसे मिलने ही आ रहा था तो यह सब वो देख लेता है और उस आदमी की पीछे वो भागने लग जाता है आगे चल कर उसे वो पकड़ लेता है Alice भी थोड़ी देर में वहाँ फोज जाती है इस आदमी को Adam बहुत मार रहा होता है और मारते मारते उसे मार भी सकता है तो इसलिए Alice उसे रोग लेती है Alice को अगर कुछ हो जाता तो उसे हैं नहीं पाता वो रेलाइस करता है को Alice से बहुत प्यार करता है और Alice को कही भी डालता है वो फिर उसे बुच्छता है क्या तुम मुझसे शादी करोगी Alice को अजिप लगता है कि जादा जल्दी हो रहा है पर फिर भी वो भी उसके बहुत ही प्यार में है तो हा कह देती है एक दिन घर के बाहर Alice को एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा होता है कि अपना दिमाग तुम यूज करो तुम Adam के बारे में एक्च्छल में कितना कुछ जानती हो Alice को बहुत ही वियर्ड लगता है और Adam को एक लेटर दिखाती है Alice Adam को ये भी कही थी कि एक फोन कॉल आया था जिसमें कोई भी बात नहीं कर रहा था एडम कहता है कि इस पर जादो तुम ध्यान मत दो अगर फिर से तुम्हारे साथी हुआ तो मुझे बताना जिसमें एक टाउन में लेकर आता है एडम का फैमिली जर्च होता है जिसमें वो शादी कर लेते है ये बहुत ब्यूटिफुल जगा होती है एडम को बच्पन में जो भी स्पोर्टस अच्छे लगते थे ये सब वो Alice को दिखाता है Alice भी आज बहुत खुश होती है एडम Alice से कहता है कि मैं बिलीव करता हूँ कि हर आदमी के दो पीसे होते है वो दूसरा पीस उसका सोल मेट होता है यही हम हमेशा से ढूनते रहते है एडम कहता है कि तुम ही मेरी सोल मेट हो एडम प्लान बनाता है मैरे सिलिबरेट करने के लिए वो Alice के साथ ट्रिकिंग पर जाना चाता है जगा बराते है यह वो कपड़े चेंज करते है कपड़े चेंज करते है वक्त Alice जब न्यूड होती है तो Adam उसके फोटो निकालना चाता है Alice शर्मा रही होती है और वो confidently उससे फोटो निकालने के लिए कहता है यह फोटो उसने स्टैजू के पास निकाली होती है मुवे में आगे आपको इसका और भी significant पता चलेगा Adam फिर फोटो लेने के बाद एक flare gun निकालता है और उसे आकाश में चलाता है As a fireworks यह काम करता है Alice पूछती है कि तुम्हें यहाँ flare gun कैसे मिली Alice कहती है कि मेरा honeymoon मैंने अलग imagine किया था Adam कहता है कि तुम्हारा honeymoon तुम कभी भूल नहीं पाऊगी Adam Alice को लेकर आगे जाता है और Alice भी उसे follow ही करती है रात हो जाती है पर फिर भी उसे follow ही कर रही है थोड़ा आगे चलकर river के पास एक beautiful घर होता है जो उनके लिए होता है Alice को यह देखकर बहुत ही अच्छा लगता है यह अंदर जाती है तो Adam उसके लिए drink बनाता है Adam फिर घर में एक hook fit करता है उसने उसके साथ एक silk ribbon भी लाई होती है यह ribbon वो उस hook को बानता है यही ribbon वो Alice के गले को भी wrap कर देता है यह दोनों फिर इसी तरह के से intimate हो जाते है Alice कहती है कि उस दिन मैंने सब control छोड़ दिया मेरी सास पर भी Adam का ही control था और उसे यह बहुत ही अच्छा लगा था अब थोड़े दिन गुजर जाते है और एक दिन घर के बाहर Alice को एक letter मिलता है इस letter में लिखा होता है कि Adam से शादी करना यह एक mistake थी Alice को लगता है कि उसका ex-boyfriend यह सब कर रहा होगा इसलिए उसे वो call लगाती है यह call उसके friend ही उठाती है Alice की friend और उसका ex-boyfriend यह दोनों अब relationship में है Alice इस letter पर जादा ध्यान नहीं देती एक दिन Adam Alice को एक party पर लेकर जाता है यह सब उसके mountain चड़ने वाले सब friends की party होती है इस party में Adam को सब घेर लेते हैं और Alice से वो बात नहीं कर पाता वोसे बहुत यह आकिला महसूस होता है यहाँ पर Deborah भी होती है तो Alice के पास आ जाती है Alice को ज़रा अपसेट देखकर बोशती है कि हुआ क्या है Alice कहती कि मेरा ज़रा सर दुख रहा है Deborah Alice का हाथ लेती है और से एक्क्यूप्रेशर करने लग जाती है थोड़ी देर में Alice को अच्छा लगने लग जाता है Deborah ने Alice के लिए एक नेकलेस लाया होता है जो Alice को देती है Alice को भी नेकलेस बहुत ही अच्छा लगता है Alice जब थोड़ी देर में फिर से पार्टे में घुल मिल जाती है तो Adam के फ्रेंड भी Alice की और Adam की शादी हो गई है इसे वज़े से सेलिबरेट करने लग जाते है इस रात के बाद फिर से Alice का रूटिन जैसे चल रहा था वैसा चलने लग जाता है एक दिन जब वो जॉब पर होती है तो उसे रिपोर्टर का कॉल आता है ये रिपोर्टर कहती है कि जब मैंने Adam पर स्टोरी पब्लिश की तो एक लड़की का मुझे कॉल आया वो क्लेम कर रही थी कि Adam ने उसका रिप किया है उस लड़की ने क्या कहा था और उस लड़की का एड्रेस सब Alice उसे फैक्स करने के लिए कहती है Alice फिर इसे इन्विस्टिएट करने के लिए उस लड़की के पास आ जाती है Alice ढोंग लेती है कि वो रिपोर्टर है जिसने Adam की इंटर्विली थी ये लड़की फिर सब कुछ बताने लग जाती है ये लड़की कहती है कि हम एक पार्टी में थे उसके बाद हम बाहर के एडम मेरे साथ इंटिमेट होना जाता था पर मैंने उसे मना कर दिया था पर फिर भी उसने मेरा कुछ माना नहीं ये लड़की कहती है कि उसने मेरा रेप किया पर उसे इसके लिए कुछ भी बुरा नहीं लग रहा था वो एक मॉंस्टर है इसके बाद एलिस वहाँ से चले जाती है और एक्चुल रिपोर्टर के पास मिलने के लिए आती है ये रिपोर्टर का सब कुछ बताती है रिपोर्टर कहती है कि ऐसा कुछ भी मत करो तुम्हें curiosity थी ये ठीक है पर इसी curiosity के चक्कर में लोग hurt हो जाते है रिपोर्टर ने Alice और Adam के जोड़ी देखी है उसे मालूम है कि एक दूसरे से बहुत प्यार करते है रिपोर्टर फिर कहती है कि इन सब चीज़ों को तुम जाने तो इस पर तुम बिलिव नहीं कर सकती जिस कैफे में Alice इस रिपोर्टर से मिलती है इस कैफे में हमें दिखता है कि इन दोनों पर कोई नज़र रख रहा है Alice साथ में इनी सब चीज़ों के बारे में सोचती रहती है Alice realize करती है कि Adam के साथ उसने शादी तो कर ली है पर Adam के बारे में उसे ज़्यादा कुछ चीज़े पता नहीं है हम लोगों के साथ रहते हैं तो उनकी stories हमें मालूम है उस तरह की story उसे कोछ भी मालूम नहीं है Alice को फिर realize होता है कि उपर एक cupboard है जो locked है वो फिर उपर जाती है चावी लेती है और उसे unlock करती है unlock करने के बाद उसे बहुत सारे letters मिलते है ये सब letters लड़कियों के होते है एक लेटकी ने इस letter में खहा होता है कि वो अब Adam के साथ नहीं रह सकती Adam जो भी सब चीज़े करता है वो बहुत ही extreme है और उसके साथ ये सब नहीं कर सकती ये letter वो बढ़ते बढ़ते ही Adam वहां जाता है ये जल्दी से इस cupboard को बन कर देती है ये जल्दी जल्दी में ही Adam के पास आती है और कहती है कि उसने उसे बहुत मिस किया Adam पहचान जाता है भी कुछ ना कुछ तो गड़बढ़ है जब मैं next day में breakfast कर रहे होते है तो Adam पुछता है कि मैंने तुमें कल कॉल किया था पर तुम अपने office में नहीं थी अलिस के थी है कि मैं कलाइन के साथ इक meeting में थी Adam उसे बहुत interrogate करता है अलिस इस पर चीट जाती है अलिस इस पर चीट जाती है तो Adam केता है कि तुम कहा काम करती हो दिन में क्या करती हो ये मुझे picture करना सही लगता है डेबरा ने अलिस को जो नेकलेज दिया था उसके बारे में उसे पुछता है अलिस इसके बारे में भी उसे बता देती है Adam का फिर friend वहाँ आता है Adam की और एक interview है तो वहाँ से चला जाता है Adam वहाँ से जाने के बाद अलिस को फिर से एक letter मिलता है इस letter में लिखा होता है कि तुम उसके साथ कितने दूर तक जा सकती हो अब हम देखते हैं कि एलिस को जो letter मिला था जिसमें लड़की Adam से कह रही थी कि उससे break up करना चाती है उस लड़की का address वहाँ होता है तो वहाँ पोच जाती है यहाँ पर उस लड़की की मदर होती है यह मदर कहती है कि 8 मेने हो चुके उसकी बेटी घर पर ही नहीं आई यह 8 मेनें उसे गायब है तो एलिस बहुत ही suspicious हो जाती है एक्च्वे में जो लड़की थी उसकी शादी हो गई थी पर वो एडम के साथ ट्रेकिंग करती थी इसी वज़े से उसके साथ वो ब्रेक अप करना चाती थी इस लड़की की मदर इस लड़की के फोटो एलिस को दिखाती है एडम ने एलिस का जिस तरह से फोटो निकाला था स्टैचू के सामने उसी तरीके से इसी लड़की का भी फोटो वहा होता है Alice फिर समझ आती है कि Adam इस लड़की के साथ बहुत ही ज़्यादा involved था और Adam इस लड़की का गायव होने के लिए responsible हो सकता है लड़की की मदर कहती है कि Adam भी उसे मिलने के लिए आज आने वाला है Alice डर जाती है क्योंकि Adam उसे spot कर सकता है जल्दी से वहाँ से भाग जाती है रात में Adam जग घर पर आता है तो Alice से बुछता है कि मुझे पता है कि तुम कुछ ना कुछ तो छुपा रही हो Adam Alice को पकड़ता है और table से उसे बान देता है Alice Adam से कहती है कि मुझे सब कुछ लेटर्स मिल चुके थे Adam बहुत इचिट जाता है वो कहता है कि तुम मुझे पर ट्रस्ट क्यों ने करती वो सब Adam का पास था उसे भूलाना चाहता है Alice फिरुजे स्वारी कहती है पोलती है कि मुझे लगा था तुमारे बारे में और भी कुछ जादा में जान सकी तो मैं तुम से जादा प्यार कर सकूँगी Adam उसे कहता है कि मुझे अंटाय करो उसे टॉलेट जाना होता है जब ये टॉलेट के लिए चाती है तो खिड़के से बाहर निकल कर भगने लग जाती है एडम भी रिलाइस करता है और वो भी भागता है एलिस एक जगा अंदरे में छूप जाती है और एडम उसे धूननी पाता वो डारेकली पुलिस के पास आती है उसे जो लगता है कि एडम ने एक लटकी को मार डाला है यह सब चीज़े वो पुलिस को बता देती है जो भी सब मुवे में अब तक हुआ था यह सब पुलिस को बता रही थी Adam Alice के लिए चिंतित हो जाता है और वो भी पूली स्टेशन आ जाता है वो पूलीस को कह रहा होता है कि वो Alice के लिए बहुत ही वरीड है इसलिए वो उसे ढूनने के लिए आया हुआ है पूलीस Alice को कहते हैं कि तुम जो सब कह रही हो यह सब ठीक है पर उसके खिलाफ हमारे पास कुछ भी सबूत नहीं है हम उसे अरेस नहीं कर सकते Adam फिर जब पूलीस स्टेशन से चला जाता है तब Alice वहाँ से निकलती है वो डिरेक्ली डेबरा के पास आती है वो कहती है कि मुझे लगता है कि Adam ने खून किये है Alice डेबरा से कहती है कि जो एक्सिडन हुआ था कि तुम्हें लगता है कि वो जान बुझ कर उस नहीं किया था Alice को लग रहाता है कि वो अपनी गल्फरेंड से भी तंग आ गया था इसी वज़े से उसने अपनी गल्फरेंड को भी मार डाला डेबरा कहती है कि मुझे भी उस पर शक है ट्रेकिंग करते वग जो हुक उन्होंने यूज किया था ये बहुत ही स्ट्रॉंग था ये कभी भी तूट नहीं सकता था Alice कहती है कि हमें उस मिसिंग लड़की की बॉड़ी ढूननी चाहिए Alice को लगता है कि जहाँ पर उसकी फोटो एडम ले ली थी वही पर ये लड़की गड़ी होगी Alice और डेबरा तोनों फिर उस जगा पर जाने के लिए निकल बढ़ते है जब एकार में होते हैं तो डेबरा कही थी कि जो लेटर तुम्हें आ रहे थे वह में ही सेंड कर रहे थी मुझे पता था कि मेरा ब्रदर एक अच्छा आदमी नहीं है वो कुछ ना कुछ तो गलत कर रहा है यह मुझे मालूम था इसलिए तो में वान करने के लिए यह सब लेटर में तो में भेशती थी एलिस को ढूंते ढूंते एडम भी डेबरा के घर बर पहुच जाता है वो अंदर आ जाता है और अंदर उसे उस लड़की फोटो मिल जाती है उसे पता चल जाता है कि यह कहा गए होंगे अब एलिस और डेबरा जगा पोर पहुच कर डिक करने लग जाते है एलिस को थोड़ी देर बाद बोड़ी मिल जाती है अब वो बहुत ही डर जाती है उसने प्रूफ कर डाला है कि एडम ने यह सब किया होगा और भी डिक करती है तो उसे एक नेकलेस मिलता है यह वही सेम नेकलेस है जो डेबरा ने एलिस को दिया था डेबरा फिर कहती है कि ये सही है मैंने ही उस रेटगी को मारा था एडम का जो एक्सिडन्ट था ये डेबरा नहीं करवाया था एलिस को धक्का लगता है वो पुछती है तुम ये सब कर क्यों रही थी डेबरा कहती है कि सिल्क के साथ इस घर में तुम जो सब कर रहे थे तो तुम्हें क्या लगता है कि एडम को एक किसने सिखाय होगा यानि कि डेबरा बच्पन से पागल थी और एडम के साथ इंटिमेट हुआ करती थी डेबरा फिर यह कैकर शवल निकालती है और एलिस को मारने लग जाती है एडम भी वहाँ पहुच जाता है एडम डेबरा को मार कर घायल कर देता है एलिस वहाँ से भाग गई होती है थोड़ी देर में एलिस वहाँ आती है Adam के बीचे से Deborah फिर से उसे मारने के लिए आ रहे होती है पर इस बार Alice के पास जो flare gun चर्च में रखते थे वो है इस flare gun से वो Deborah को मार डाल दी है Adam कहता है कि मुझे लगा था कि अगर तुम मुझे पर ट्रस्ट कर भाweगी तो मुझे कुछ भी तुमें बताने की जरुवत नहीं पड़ेगी इसके बाद पुलिस को पुलवाया जाता है यह सब कैस वेकरा क्लोज हो जाती है आडम अपनी जिन्दगी में हर चीज एक्स्ट्रीम करता है पर इस एक्स्ट्रीम जिन्दगी ऐलीस नहीं जी सकती उसे जरण स्टेबल लाइब जीनी है इसी वज़े से अब वो आडम के साथ नहीं रहना चाती वो उसके साथ ब्रेक अप कर लेती है वो हमसे कहती है कि वो अभी भी आडम को याद करती है वो दो साल बाद फिर Adam से मिली थी पर इस बार उसने उससे कुछी बात नहीं की थी उसे पता है कि Adam के साथ उसकी relationship गलत है यही यह movie end हो जाती है अगर हम movie में Alice के बारे में बात करें तो उसने अपने boyfriend पर cheat किया Adam को जानती भी नहीं थी फिर भी उसने उसके साथ चादी कर ली जब उसे यह realize हुआ तो सब चीज़े बाहर आने लग गए Adam के बारे में उससे सब कुछ चीज़े पता चले और उसके बाद उसके साथ रहने पाई movie में Adam Violent ही हमें दिखाया क्या है उसने किसी का murder नहीं किया है पर एक लड़की ने कहा था कि उसका उसने rape किया है और ये भी सच हो सकता है एल उसको Adam के साथ रहना dangerous ही था तो ये सही decision था अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीस इस वीडियो को like कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आता रहता हो अपले इस चानल को subscribe कर दीजे और बेल notification आइकोन दबना में मत भूले फिर से मिलेंगे और एक नई movie साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्यार रखिये